तो इस वीडियो के माध्यम से आज हम देखेंगे the pathways for nasopulmonary drug delivery. तो what exactly is pathway? Pathway actual में ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल ये एक सामने स्क्रीन के ऊपर आपके नक्शा है जो कि एक ट्रेन का मैप है। तो ट्रेन अपने ओरिजिन स्टेशन से स्टार्ट करती है और फिर फाइनली रीच करती है अपने डेस्टिनी स्टेशन के ऊपर। तो डेस्टिनी स्टेशन ये हो गया कि right from the one point to another point उसको रीच करना है, वो डेस्टिनेशन है। इसके बीच में उसको बहुत सारे स्टेशन आएँगे, that is one thing. बाकी जो मेन चीज़ है कि जिस पाथ को वो फॉलो करती है, जिसके ऊपर वो चलती है, that is actually the pathway. तो ठीक इसी तरीके से इस वीडियो के माध्यम से हम ये जानेंगे कि जब हम कोई भी डिलीवरी जो ड्रग है, जो मेडिसिन है, उसको जब हम डिलीवर करते हैं नेजल रूट के थ्रू, वो नेजल कैविटी के जरिए एंटर होते हुए वो पाथ को एक पर्टिकुलर फॉलो करती है और फाइनली अपने डेस्टिनेशन डेस्टिनी पर पहुँचती है। That is that is actually the systemic circulation. Systemic circulation मतलब इन द सेंस कि जो ब्लड फ्लो है, ब्लड में एक बार जब वो आ जाएगी तो फाइनली अपने जो डेस्टिनेशन फाइनल जो होगा that is the site of action, मतलब जहाँ पे उसको असर दिखाना है वो कहीं पर भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर के आप ऐसा समझिए कि जिस भी रास्तों के जरिए हम मेडिसिन अपनी बॉडी के अंदर डाल सकते हैं उसमें ओरल रूट है और उसी तरीके से एक रूट है नेजल, जिसको नेजोपल्मोनरी drug delivery के नाम से जाना जाता है। अब ओरल डिलीवरी के माध्यम से इसको समझ लेते हैं कि ओरल डिलीवरी मतलब जो भी हमने मुँह से कुछ खाया तो डायरेक्टली जाएगा हमारे जीआईटी यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जाएगा और वहाँ से फिर वो एब्जॉर्ब होगा कई तरह के मैकेनिज्म से और फिर ब्लड के अंदर एंटर करता है। ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ये एग्जांपल इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि इससे आप कोरिलेट कर, पर कर पाएँ जब हम नेजल डिलीवरी के ऊपर आएँगे। तो जो मैकेनिज्म फॉलो करते हैं वो पैरासेलुलर है, डिफ्यूजन है, फैसिलिटेटेड है और एक्टिव पैसिव ट्रांसपोर्ट है। ये सारे अभी सभी आपने जाने होंगे, पढ़े होंगे, नहीं इस पर होगा तो आप कमेंट करके बताइएगा। इनके ऊपर भी मैं डिटेल पर एक वीडियो लेकर के आऊँगा। तो अभी आप मतलब इतना समझिए कि ये एक्चुअल में वो रास्ते हैं, अलग-अलग तरीके हैं एक पर्टिकुलर साइट के अंदर एंटर होने के लिए। बहुत अलग-अलग तरीके के मैकेनिज्म होते हैं, इनको नाम दे दिया गया है। तो तो ठीक इसी तरीके से उन सारे ही मैकेनिज्म, वही जो अभी हमने देखे एक्टिव, पैसिव और बहुत सारे जो पैरासेलुलर ट्रांसपोर्ट, इसी तरह के मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए ही सेम टू सेम जो ड्रग्स हैं उनको हम नेजल कैविटी के थ्रू पहुँचा सकते हैं। मैं एक बार फिर से याद दिलाना चाहूँगा कि इस वीडियो के माध्यम से हम वो सेक्शन को कवर कर रहे हैं कि मेडिसिन्स और ड्रग्स यानी एपीआईज को हम बॉडी के अंदर नेजल कैविटी के जरिए किस किस तरीके से पहुँचा सकते हैं। तो उसमें नेजल pathways के ऊपर हम कवर कर रहे हैं। तो मैकेनिज्म थे जो अभी हमने जस्ट देखे।
और इस डायग्राम में आप देख रहे होंगे जो मेन मेजर जो सेक्शंस हैं जहाँ पे वो कवर हो सकता है वो है olfactory bulb, then cribriform plate, olfactory nerves और ऑल्फैक्टरी ट्रैक्ट। तो ये these are some of the major areas जहाँ से ड्रग्स को एंट्री मिलती है। फिर बात आती है कि जो एंट्री वो करेंगे तो जिस तरीके से गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में भी जब उसे स्टमक से ब्लड के अंदर जाना हो अगर ड्रग को, तो उसे बहुत सारे बैरियर्स पार करने पड़ते हैं। उसी तरीके से सेम जो नेजल कैविटी है वहाँ पे भी कुछ बैरियर्स होते हैं। बैरियर्स इन द सेंस कि कौन सी ऐसी रुकावटें हैं जो एक ड्रग के रास्ते में आएँगी उसको पार करने के लिए। दरअसल ये एक प्राकृतिक संरचना है शरीर की कि इस तरीके से मजबूत उसको बनाया गया है कि अना, अनावश्यक तौर पे किसी भी तरह की इन्वायरमेंटल चीज़ हमारे बॉडी में श्वास के ज़रिए, मुँह के ज़रिए एंटर ना कर पाए, और एंटर कर भी जाए तो एटलीस्ट वो मेन सिस्टमिक सर्कुलेशन में ना पहुँच पाए, क्योंकि अगर वो ब्लड में पहुँच गई तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो इसी तरीके से वो बैरियर्स भी जब बनते हैं तो अगर हमें कोई चीज़ पहुंचाना भी है तो उसको लिए भी बैरियर है। बाकी कोई भी चीज़ हो जो आउटर एनवायरनमेंट से आ रही है, चाहे वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, अब उसे वो बैरियर्स तो क्रॉस करने ही पड़ेंगे। तो nasal cavity nasopulmonary drug delivery के सेक्शन में चार टोटल मुख्य और कॉमनली जो सबसे पहले होते हैं वो बैरियर्स को क्रॉस करना पड़ता है, जिसमें सबसे पहले है mucus layer, then epithelial layer, then basement and then capillary finally. इन चारों को पार करने के बाद ही drug molecules finally systemic circulation पहुँच सकते हैं। ये वाला सेक्शन आज हमने इसलिए कवर किया क्योंकि ये बैरियर को क्रॉस किया जाए, कैसे किया जाए, उसके लिए बहुत सारी अप्रोचेज होती हैं, तब जाकर के ही वो बैरियर पार हो सकता है। तो वो अप्रोचेस जो हैं जिनकी जिस तरीके से हम मॉडिफिकेशन कर सकें ड्रग्स में, डोजेज फॉर्म में, ताकि हम ड्रग मॉलिक्यूल्स को एक ओरिजिन से जहाँ से हमने एडमिनिस्ट्रेशन किया है वहाँ से हम उसको अपने मेन पॉइंट तक पहुँचा सकें। अब शरीर की जो है संरचना वो तो प्राकृतिक है, उसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता, लेकिन जो हम मॉडिफिकेशन कर सकते हैं वो फार्मास्यूटिकल अप्रोच है, उसमें तो हम कर ही सकते हैं। तो फाइनली ये आज हमने देखा कि किस तरह के pathways होते हैं और क्या-क्या उसमें जो नेचुरल फिजियोलॉजी है जो बॉडी की है उसको हमने जाना। अब इसको जानने के बाद अगले वीडियो में हम देखेंगे कि कौन सी अप्रोचेस के जरिए इन बैरियर्स को हम पार कर सकते हैं।